पाली के अंदर सारे जितने भी सब्द हैं, उनके सारे रहष़े बहुत सिंपल हैं और ऐसे ही दिखायते जाते हैं, अगर कोई देखने वाला ध्यान से हो एक शब्द है Прभू प्रभू परमेशवर भी बोलते हैं आज अम यहाँ प्रभू या प्रभू परमेस्वर का सदसार बताएंगे, शब्द का आर्थ बताएंगे basically जो प्रभू है क्योंकि आधारे पाली में नहीं होता किसी भी तरह का उपर सब्दों के उपर जो लगते हैं आधर है वो, या सब्दों के नीचे जो लगते हैं आधर है वो, इन मेंसे कोई भी आधर है पाली प्राकर्टिक भासा के अंदर है ही नहीं, यानि पुरानी भासा में ये नहीं है, भारत का ये आधर है नहीं है, ये सांसकारित है, मोड अगर हम पे हटा दें, तो कि पे इसका जो उपसर्ग है, यानि जो सबसे पहले लगते हैं, और भू खाली या अलग सब्द है, तो भू का मतलब होता है, जमीन से समझित होता है, ऐसे हम कहते हैं भू पालो, भू पालो का मतलब है राजा, यानि जो भू को पालता है, यानि ज पबल या प्रबल और अगर बल और प्रबल में अंतर देखें तो बल छोटा लगता है प्रबल स्ट्रॉंग लगता है यानि प्रबल के साथ यानि पूरे बल के साथ उसने काम किया बल का मतलग खाली बल के साथ किया ऐसे ही भू और प्रबू में यही अंतर है जो भू का स्व बोले ज़्यादा रखें, उसको श्टॉंग करें, तो उसको बोलते हैं, पैभू, यानि प्रेभू, तो पुराने समय में, जिनके पास लेंड होती थी, या जो लेंड पर काम करते थे, जमीन पर काम करते थे, खेत में काम करते थे, और जो उस खेत के काम करते करते मालिक हो ग यानि कि उसका अधिकार रखनेमाला मालिक हो गया यहां मालिक, स्वामी, अधिपती, लौड, ओवरॉर्ड इन सब के लिए इस्तमाल होता है एक प्रभुत्त होता है प्रभुत्त उसको बोलेंगे संस्कायद भासा में और पभुत्त बोलते हैं पभु से बना हुआ है पभुत पभुत का मतलब है नाउन हो गया यानि कि जो उस पर धिकार रखे जो उसका स्वामी हो जो उसका मालिक हो जो डॉमिनेंसी हो जो अथोर्डी रखता हो यानि आप देखा होगा कि कहते हैं भई इस पे इसका कबजा है ये तो यानि उसका स्वामी है उसका मालिक है उसका वो अच्छी तरह से कबजा करके बैठा हुआ है ये प्रभु से बना हुआ है प्रभुत बना हुआ है ये सिंपल सा सब्द है एक सब्द और आता है प्रभु परमेश्वर बहुत चलता है, प्रभू परमेश्वर, इसमें पभू तो मैंने आपको बता दिया, पे और भू करके बना हुआ है, और परम होता है, परम का मतलब है the excellent, यानि the best, जो सबसे अच्छा होता है उसको परम बोलते हैं, और परम इसी वर, इसी का मतलब मैंने आपको पहले बताया था आप एक बार वीडियो देख लें फिर भी यहां इसी का मतलब होता है जो तब करता है साधना करता है और जो जीवन के वारे में रहस्या को खोजता है ऐसे व्यक्ति को इसी बोलते हैं पाली के अंदर और बाद में संस्काज़ भासा में इनको रिशी बोलते हैं आज ही रे या अधिपत्य है या जो उसका काम का जानकार है वो पभू और परम माने the best इसी माने हो गया scientist और इस वर माने हो गया best ये इसके simple से सब्द हैं ये सारे सब्द पाली में बहुत simple से हैं और उन्ही सब्दों से ये बना हैं basically ये आप इसको कैसा इस्तिमाल करते हैं आपको ये करके डाला जाता है और या किसी सब्द को कितना नीचा करके डाला जाता है इस से आपके मायंड में उस सब्ध का पूरी तरह से एक file और code बनता है, उसी तरह से आप act करते हैं, उसी तरह से आप काम करते हैं, आप जो काम करते हैं, उस काम के आप परभू हैं, जो काम आप करते हैं, उस काम के आप पंडित हैं, धन्यवाद. कर दो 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 को प attackers कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल